तो सभी का welcome है, मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda 247 पर। तो आज हम करेंगे मैराथन क्लास, तो फटाफट चलिए शुरू करते हैं। तो लखनऊ सेशन जो 1916 में हुआ था, आपको बताना है कि लखनऊ सत्र 1916 में जो हुआ था इसमें अध्यक्ष कौन थे। और सेशन को शेयर और लाइक करते हुए ज़रूर चलिएगा। सेशन को सभी को भाई सेशन को शेयर और लाइक करते हुए ज़रूर चलिएगा। आपको बताना है कि 1916 में जो लखनऊ सत्र हुआ था उसमें अध्यक्ष कौन थे। तो उसमें अध्यक्ष कौन थे भाई? अंबिका चरण मजूमदार थे। ओके, लखनऊ सेशन को हम लखनऊ पैक्ट यानी लखनऊ समझौता भी बोलते हैं। लखनऊ समझौता इसे क्यों बोला जाता है कि भाई इसमें कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक साथ एक मंच पर आ गए थे और गरम दल और नरम दल का भी विलय हो गया था। गरम दल और नरम दल जो अलग हुए थे वो 1907 में हुए थे। उसमें अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष और इसे हम सूरत स्प्लिट के नाम से जानते हैं। इसे हम किस नाम से जानते हैं? सूरत स्प्लिट के नाम से जानते हैं। रहीमतुल्ला सयानी 1896 में कांग्रेस के अध्यक्ष थे, जिसमें पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। ठीक है, वंदे मातरम गाया गया था। वंदे मातरम आपका अठारह सौ अठारह सौ छियानवे में गाया गया था कलकत्ता में। और एनी बेसेंट 1917 में पहली महिला, फर्स्ट फीमेल या फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी थी और ये भी आपकी कहाँ बनी थी? कलकत्ता में बनी थी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नमस्कार सभी को, चलिए जय हिंद जय भारत। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। तो फटाफट, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Option number B. अगला क्वेश्चन दीजिएगा, सब्सिडरी अलायंस कब आया था भारत में? तो सब्सिडरी अलायंस आपका 1798 में आया था। और सब्सिडरी अलायंस कौन लाया था? लॉर्ड डलहौजी लाया था। कौन ला, सॉरी लॉर्ड वेजली लाया था। सब्सिडरी अलायंस ये था कि भारत में जो देसी रियासतें होती थी, भारत में जो देसी रियासतें होती थी यानी प्रिंसली स्टेट होती थी, उनको अपनी सेना रखने का अधिकार नहीं होता था। उनको अपनी सेना रखने का अधिकार नहीं होता था और उन्हें ब्रिटिश आर्मी को रखना कंपलसरी होता था, जरूर मतलब अनिवार्य कर दिया गया था। तो लॉर्ड वेजली। और सबसे पहले ये जो सब्सिडरी अलायंस है किस पे लागू हुआ था? ये आपका हैदराबाद पे लागू हुआ था। किस पे हुआ था? हैदराबाद पे लागू हुआ था। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा? Option number B. रखते हैं, थोड़ा बिजी चल रहा हूँ मैं, आपका मैं मैसेज पढ़ लिया तो आपको बात कर लेंगे हम। ठीक है, आ, कनिंघम ने 1861 में 1861 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी एएसआई की स्थापना करी थी। और लॉर्ड कैनिंग, अभी यहाँ पढ़ लो रक्तिम, ठीक है। और लॉर्ड कैनिंग जो थे भारत के पहले वॉइसरॉय थे, फर्स्ट वॉइसरॉय थे। लॉर्ड कैनिंग भारत के क्या थे? फर्स्ट वॉइसरॉय थे। ये आप भारत के पहले वॉइसरॉय कब बने थे? ये भारत के वॉइसरॉय बने थे पहले आपके 1858 में बने थे। कब बने थे? 1858 में भारत के पहले वॉइसरॉय थे ये। ठीक है, अग, अगला क्वेश्चन, कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतालीस के सत्र में कौन प्रेसिडेंट बना था? देखो हमारे जो सुभाष चंद्र बोस, वैसे तो आपको मैं बता दूं सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन को जो 23 जनवरी को आता है, इसे अब एक नाम दिया गया है, इसे हम पराक्रम दिवस के तौर पर मनाएंगे। किसके नाम? पराक्रम दिवस के तौर पर हम इसे मनाएंगे आपके सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन को। तो ध्यान रखिएगा सुभाष चंद्र बोस 1938 में, ओके, 1938 में तो निर्विरोध चुने गए थे और 1939 में दोबारा से ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। लेकिन इसके बाद इन्होंने क्या कर दिया था, रिजाइन कर दिया था गांधी जी के विरोध के बाद। क्यों? क्योंकि सुभाष चंद्र बोस कहते थे कि हमें हिटलर का सपोर्ट करना चाहिए और गांधी जी कहते थे कि नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, कौन सा सेशन जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी जी के द्वारा की गई है? कौन सी अध्यक्षता जिसकी, देखो कांग्रेस के इतने सारे इतने सारे सेशन हुए हैं, लेकिन कांग्रेस का केवल एकमात्र सेशन आईएनसी सेशन जो हुआ था आपका 1924 में, 1924 में बेलगांव। और आप में से कई लोगों का सपना होगा कि मैं बेलगांव जाऊं, आर्मी वालों का सपना होगा क्योंकि वहाँ कमांडो स्कूल है, एयरफोर्स वालों का सपना होगा क्योंकि वहाँ पे आपका जो एक्स और वाई ग्रुप की होती है इनिशियल ट्रेनिंग वहीं पे होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। और गाइस सेशन को शेयर और लाइक करते हुए जरूर चलिएगा। गाइस सेशन को शेयर और लाइक। भारत में मुस्लिम रिनेसांस यानी आपका मुस्लिम पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? ओके ओके, मुस्लिम पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? तो वही अब्दुल लतीफ़ खान को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? अब्दुल लतीफ़ खान को। ध्यान रखिएगा अठारह सौ चौरासी में इन्होंने बात कही थी कि भाई जो मुसलमान हैं उन्हें पढ़ना लिखना चाहिए। सर सैयद अहमद खां का संबंध अलीगढ़ आंदोलन से है, अलीगढ़ मूवमेंट से है। सर सैयद अहमद खां का किससे संबंध है? अलीगढ़ आंदोलन से है। और नवाब सलीमुल्लाह खान ने 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना करी थी। किसकी स्थापना करी थी? मुस्लिम लीग की स्थापना करी थी। और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। बेलगांव आपका कर्नाटका में है। मनोज कुमार। हिंदू लूथर किसे कहा जाता है? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर को भारत का क्या कहा जाता है? हिंदू लूथर, क्योंकि इन्होंने विधवा पुनर्विवाह के लिए, विधवा पुनर्विवाह के लिए, ठीक है, आंदोलन चलाया था और कानून भी बनवाया था, ठीक है। दयानंद सरस्वती ने 1875 में किसकी स्थापना करी थी? आर्य समाज की स्थापना करी थी। और इन्होंने एक नारा दिया था, चलो वेदों की ओर लौटें, यानी गो बैक टू वेदास, ठीक है, do go back to Vedas, यानी चलो वेदों की ओर लौटे, ये इन्होंने नारा दिया था। और सेशन को शेयर और लाइक, हाँ जी सर अठारह सौ चौरासी ही लिखा है। आप लोग पहले सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करो दोस्तों। सबसे पहले सेशन को शेयर और लाइक। यहाँ पे संख्या कम क्यों हो रही है? अच्छा नहीं है। मोतीलाल नेहरू, देखो आपको मैं बताता हूँ, 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था, ठीक है। साइमन कमीशन, साइमन कमीशन को वाइट मैन कमीशन भी कहा जाता था, क्योंकि इसमें सारे लोग क्या थे, अंग्रेज थे और वो भारत के लिए कानून बनाने आए थे। तब जो मोतीलाल नेहरू ने, जो जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे, उन्होंने एक रिपोर्ट जारी करी थी जिसे नेहरू रिपोर्ट कहा जाता था। जिसे क्या कहा जाता था? नेहरू रिपोर्ट कहा जाता था। तो नेहरू रिपोर्ट में भारत को डोमिनियन स्टेटस, यानी भाई सरकार भारतीयों की हो लेकिन किसके, अंग्रेज महारानी के अधीन रह के हो, तो डोमिनियन स्टेटस की मांग की थी, ठीक है। किसकी मांग की थी? Dominion status. यहाँ पे एक चीज गौर फरमाने लायक है, जो आपका कांग्रेस थी, कांग्रेस ने अंग्रेजी सरकार से कहा था कि अगर आप नेहरू रिपोर्ट को मान लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर क्या होगा। उन्नीस सौ उनतीस में जो कांग्रेस का लाहौर का सत्र होता है, उन्नीस सौ उनतीस कांग्रेस का जो लाहौर का सत्र होता है, उसमें क्या करते हैं, उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर के सत्र में वो क्या करते हैं, पूर्ण स्वराज्य की घोषणा कर देते हैं। किसकी घोषणा कर देते हैं? पूर्ण स्वराज्य, क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है साइमन कमीशन की रिपोर्ट को मानती है, आपका उसको नहीं मानती, डोम नेहरू रिपोर्ट को नहीं मानती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। मौर्य वंश, ये भारत का पहला साम्राज्य था मौर्य वंश। मौर्य वंश की जो स्थापना है, ठीक है, मौर्य वंश की जो स्थापना है, आप गाइस सेशन को शेयर और लाइक करते जाइएगा। ये मौर्य वंश तीन सौ इक्कीस ईसा पूर्व, यानी जीसस क्राइस्ट के जन्म से एक सौ, तीन सौ इक्कीस साल पहले शुरू हुआ था और ख़त्म कब हुआ था? जीसस क्राइस्ट के जन्म से एक सौ पिचासी साल पहले। इसकी जो संस्थापक है वो कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य पहला शासक था। फिर उसके बाद बिंदुसार, इसका बेटा बैठता है, बिंदुसार शासक था। फिर उसके बाद आपका बिंदुसार के बाद अशोक। इसमें कुल नौ शासक रहे, जिसमें से पहले तीन शासक ही बहुत महत्वपूर्ण है, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार। चंद्रगुप्त मौर्य तो बल्कि इसका इस वंश का संस्थापक था, चंद्रगुप्त मौर्य इस वंश का संस्थापक था। और ध्यान रखिएगा, इस वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ, जिसकी हत्या किसने करी थी? जिसकी हत्या किसने करी थी? जिसकी हत्या करी थी पुष्यमित्र शुंग ने करी थी। किसने करी थी? पुष्यमित्र शुंग ने जिसकी हत्या करी थी। ध्यान रखिए, पुष्यमित्र शुंग ने जिसकी क्या करी थी? हत्या करी थी, ध्यान रखो। और गाइस सेशन को ना यार शेयर और लाइक जरूर करेगा। गाइस सेशन को यार शेयर और लाइक जरूर करो फटाफट। यहाँ पे एटलीस्ट नंबर दहाई के आंकड़े में तो पहुंचाओ। हाँ thank you, चलो दहाई का आंकड़ा तो हो गया, एटलीस्ट दस लोग तो देखे। ओके, ब्राह्मी लिपि, देखो जो अशोक था ना, अशोक, अशोक आपका क्या करता था, शिलालेख और स्तंभ लेख लिखवाता था, ठीक है। शिला लेख यानी चट्टानों पे अपने मैसेज लिखवाता था, और स्तंभ, ओके, स्तंभ पे, स्तंभ लेख और खंभों पे अपने लेख लिखवाता था। इनके इसके जो शिलालेख और स्तंभ लेख थे उसको सबसे पहले किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था अठारह सौ सैंतीस में, ठीक है, अठारह सौ सैंतीस में जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। ओके, तो ध्यान रखें, अगर कभी क्वेश्चन आए कि अशोक, अशोक के शिलालेख या स्तंभ लेख को सबसे पहले किसने पढ़ा था, तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था अठारह सौ सैंतीस में। और इन्होंने ये भी बताया था कि अशोक अपने आप को शिलालेख में क्या बुलाता था, कि अपने आप को बुलाता था वो प्रियदर्शी, ठीक है, क्या किस नाम से संबोधित करता था अपने आप को? प्रियदर्शी। और आपका देवम प्रिय, ओके, देवम, ओके, देवम, देवम, ओके, देवम प्रिय के नाम से अपने आप को संबोधित करता था। ओके, हाँ, ओके आ, ओके चलो सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। अरे वो जो मेंटीमीटर वाला है वो क्विज होएगी, वो आपकी आ, जो अभी मिश्रा जो टाइम बता रहा है उस पर आप करेगा। ये तो आपका मैराथन है, इसमें नहीं है। ओके हम्म आगे बढ़ते हैं। आ, देवम प्रिय किसे कहा जाता था? जाहिर सी बात है देवम प्रिय किसे बुलाया जाता था? अशोक को बुलाया जाता था। चंद्रगुप्त मौर्य को तो सेंड्रोकोटस बुलाया जाता था। क्या बुलाता था? चंद्रो सेंड्रोकोटस, क्योंकि चंद्रगुप्त का जो विवाह था वो एक ग्रीक राजकुमारी हेलेना के साथ हुआ था। किसके साथ हुआ था? ग्रीक राजकुमारी हेलेना के साथ हुआ था। तो ग्रीक साहित्य में या यूनानी साहित्य में चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस के नाम से बुलाया जाता था। बिंदुसार, बिंदुसार को किस नाम से बुलाया जाता था? बिंदुसार को भाई ग्रीक साहित्य में अमिट्रोचेटस के नाम से बुलाया जाता था। किसके नाम से? अमिट्रोचेटस या अमित्र घात के नाम से बुलाया जाता था। किस नाम से बुलाया जाता था? अमित्र घात के नाम से बुलाया जाता था। ठीक है। और हर्ष को, हर्ष को आपका किस नाम से बुलाया जाता था? हर्ष जो था ये 606 से छह सौ सैंतालीस, छह सौ छह से छह सौ सैंतालीस तक इसने शासन कराया, ये तो बाद की बात है। और इसको शिला आदित्य के नाम से बुलाया जाता था। इसे किस नाम से बुलाया जाता था? शिला आदित्य के नाम से इसे बुलाया जाता था। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी है। ओके, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। सेशन को शेयर और लाइक जरूर करो दोस्तों, फटाफट जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। फटाफट बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। और बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि आपको बताना है कि <clears throat> चाणक्य का जो फेमस टीचर थे, चाणक्य जो फेमस टीचर थे वो कौन सी यूनिवर्सिटी से संबंधित थे। देखो नालंदा यूनिवर्सिटी की जो स्थापना है वो कुमारा गुप्त ने करी थी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना किसने करी थी तो कुमार गुप्त ने करी थी। विक्रमशिला की यूनिवर्सिटी की स्थापना आपकी धर्मपाल ने करी थी। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना किसने करी थी? धर्मपाल ने करी थी। और चाणक्य का संबंध किससे था? आपका तक्षशिला से। चाणक्य को कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता था। चाणक्य को कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता था। और चाणक्य ने एक पुस्तक लिखी है अर्थशास्त्र। ठीक है, चाणक्य ने एक पुस्तक लिखी है अर्थशास्त्र। नाम इसका अर्थशास्त्र है, लेकिन ये राजनीति पे आधारित है। ये बुक किस पे है? राजनीतिक पे आधारित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, कौन सा जो महान शासक था जो अपने जीवन के अंत समय में जिसने जैन धर्म को अपनाया था? देखो बिंदुसार जो अशोक का बेटा, अशोक का पिता और चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा था, ये तो आजीवक संप्रदाय को मानता था। किसको मानता था? आजीवक संप्रदाय। समुद्रगुप्त तो भाई वैष्णव था, ये अपने आप को परम भागवत बोलता था। वैष्णव, वैष्णव जो भगवान विष्णु की पूजा करते हैं। अशोक तो आपको पता है, अशोक तो क्या था? बौद्ध राजा था। ठीक है, बौद्ध धर्म को मानता था। चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य जो था अपने जीवन के अंतिम काल में इसने जैन धर्म को अपनाया था। किसको अपनाया था? जैन धर्म को अपनाया था। और गाइस सेशन को यार शेयर और लाइक जरूर करो। क्या आप शेयर और लाइक भी नहीं कर सकते यहाँ पे? हाँ भाई, सेशन को यार गाइस शेयर और लाइक करो ताकि और स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ सकें। फटाफट जल्दी से सभी लोग सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करेगा ताकि और स्टूडेंट भी हमारे साथ जुड़ सके। जल्दी से यार, ओके ओके जल्दी से ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला question, who was the founder of Kanva dynasty. देखो मौर्य वंश के बाद, ओके मौर्य वंश के बाद आपका आता है शुंग वंश, ठीक है। मौर्य वंश के बाद आपका क्या आता है? शुंग वंश आता है। ये जो शुंग वंश होता है, S H U N G, Shunga वंश, ये भारत का प्रथम ब्राह्मण वंश होता है, ठीक है, प्रथम ब्राह्मण वंश होता है। इसके बाद आपका कण्व वंश आता है। इसके बाद आपका क्या आता है? कण्व वंश। और कण्व वंश के संस्थापक कौन थे? वसुदेव। <coughs> कण्व वंश के संस्थापक आपके कौन थे? वसुदेव थे। और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। फटाफट चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किंग कनिष्का ने चौथी बौद्ध संगीति जो आयोजित करी थी, तो किंग कनिष्का ने जो चौथी बौद्ध संगीति करी थी वो बहत्तर ईस्वी में करी थी। कब करी थी? 72 एडी में करी थी। और जो इन्होंने 72 एडी में ये आपका आ, ये संगीति करी थी, यानी ये बौद्ध संगीति करी थी 72 एडी में, ये इन्होंने करी कहाँ पे थी? ये इन्होंने करी थी आपकी आ, आ, कश्मीर, कुंडलवन कश्मीर में करी थी। कुंडलवन कश्मीर में ये आयोजित करी थी, ठीक है। कुंडलवन कश्मीर में इसको आयोजित किया था, ठीक है। और कुंडलवन कश्मीर में जो इसे आयोजित करा था इसमें अध्यक्ष थे, इसमें दरअसल दो थे, वसुमित्र और अश्वघोष। तो बताओ इसमें कौन थे अध्यक्ष? तो इसमें अध्यक्ष आपके थे वसुमित्र और अश्वघोष थे आपका क्या था? उपाध्यक्ष थे। ये क्या था? उपाध्यक्ष थे, ठीक है। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में बताऊं, इंडस वैली सिविलाइजेशन आपका 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक रही है। इंडस वैली सिविलाइजेशन आपकी कब से कब तक रही है? 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक रही है। और इंडस वैली सिविलाइजेशन कैसी थी आपकी, इसकी जो अभी तक लिपि है इसे पढ़ा नहीं जा सकता है क्योंकि ये कैसी है? भाव चित्रात्मक है। कैसी है? भाव चित्रात्मक है, यानी इसे हम क्या बोलेंगे? पिक्टोग्राफिक है। ये क्या है? पिक्टोग्राफिक है। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, the first among the following deal with the music. जो हमारे वेद हैं, ओके, जो हमारे वेद है, निक्की भारती बिल्कुल। और जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को करो, बहुत सारे क्वेश्चंस है, लगभग 100 से ज़्यादा क्वेश्चन है, 125 के करीब क्वेश्चन है। तो फटाफट जल्दी से आज आपको सारे क्वेश्चंस करा रहा हूँ, तेजी के साथ करते हुए चलेगा। ऋग्वेद में आपका क्या दे रखा? हाइम्स दे रखे है। क्या दे रखा है? हाइम्स, यानी मंत्र दे रखे है। जैसे ऋग्वेद का जो तीसरा मंडल है, ऋग्वेद का जो तीसरा मंडल है, ऋग्वेद में मंडल, जैसे ऋग्वेद एक बुक हो गई, उसका मंडल, उसका चैप्टर होगा। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में आपका क्या दे रखा? ओम भूर्भुवः स्वः तस्वित वरेण्यम, गायत्री मंत्र दे रखा। क्या दे रखा है? गायत्री मंत्र। ऋग्वेद के दसवें मंडल में, ऋग्वेद के दसवें मंडल में आपका क्या दे रखा है? ऋग्वेद के दसवें मंडल में आपका ना पुरुष सूक्त दे रखा। क्या दे रखा है? पुरुष सूक्त दे रखा है। ये पुरुष सूक्त क्या है कि एक महामानव है जिसके मस्तक से ब्राह्मण, भुजाओं से क्षत्रिय, पेट के हिस्से से वैश्य और चरणों से शूद्र, यानी वर्ण व्यवस्था भी ऋग्वेद में दी गई है। यजुर्वेद जो है ये आपका यज्ञ की विधियों से संबंधित है। किससे संबंधित है? यज्ञ विधि से संबंधित है। ओके, फिर सामवेद, ये आपका जो सारे गामा पा, ये संगीत पे आधारित सबसे प्रथम पुस्तक है भारत की, संगीत पे आधारित, तो आपका ऑप्शन नंबर सी। और अथर्ववेद जो है ये पूर्णतः इन सभी तीनों वेदों से अलग है। पहले तीन वेदों को तो हम वैदित्रीय बोलते हैं, क्या बोलते हैं? वैदित्रीय, ठीक है, वैदित्रीय बोला जाता है प्रथम तीन वेदों को। और अथर्ववेद जो है ये आपका काला जादू यानी ब्लैक मैजिक से संबंधित है, ठीक है। वास्तुशास्त्र हो गया आपका, ज्योतिष शास्त्र हो गया और आयुर्वेद हो गया, ये आपके अथर्ववेद से संबंधित है। किससे संबंधित है? अथर्ववेद से संबंधित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, दस राजाओं का युद्ध। दस राजाओं का युद्ध ये वैदिक काल में 1250 बीसी में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? 1250 बीसी में हुआ था। ये आपका राजा भरत, एक तरफ राजा भरत थे और एक तरफ दस राजा थे, जिसमें से इनका हेड कौन था? सुदास था। इनका हेड कौन था? सुदास। ये दस राजाओं का युद्ध था और ये आपका परुषिणी नदी यानी रावी नदी के किनारे हुआ था। कौन सी नदी के किनारे हुआ था? रावी नदी के किनारे। इन्हें इसे दस राज्ञा वॉर, दस राजाओं का वॉर या परुषिणी नदी का युद्ध या रावी नदी का युद्ध बोला जाता है। ईसा मसीह के जन्म से 1250 वर्ष पहले हुआ था, ठीक है। और ध्यान रखेगा ये वितत्सा, ये वितत्सा आपका किसको बोला जाता है? झेलम को बोला जाता है। वितत्सा आपका किसको बोला जाता है? झेलम को बोला जाता है वितत्सा। तो जो झेलम नदी का युद्ध है ना, या इसे हाइडेपस, ग्रीक भाषा में क्या बोला जाता है? हाइडेपस बोला जाता है। ग्रीक भाषा में इसे क्या बोला जाता है? हाइडेपस। तो तीन सौ छब्बीस, तीन सौ छब्बीस बीसी में जो सिकंदर था, अलेक्जेंडर था, अलेक्जेंडर का युद्ध हुआ था राजा पोरस के साथ। तो ध्यान रखिएगा उसे हम क्या बोलते हैं? वितत्सा का युद्ध बोलते हैं, झेलम नदी का युद्ध भी बोलते हैं और हाइडेपस का भी बोलते हैं। वितत्सा वैदिक काल नाम था, हाइडेपस ग्रीक नाम है और झेलम आज का नाम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जब्ती सिस्टम किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? तो जब्ती सिस्टम था क्या, एक भू राजस्व व्यवस्था थी और ये आपका अकबर के समय में लाया गया था। शेरशाह जो था, शेरशाह सूरी, इसने भारत में रुपया चलवाया था। क्या चलाया था? रुपया चलवाया था। सिकंदर लोधी ने आगरा शहर की स्थापना करी थी। गयासुद्दीन तुगलक ने भारत में सबसे पहले सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण कराया था। और गयासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के पास एक तुगलकाबाद नामक शहर की भी स्थापना करी थी। दिल्ली के पास एक तुगलकाबाद नाम की भी एक शहर की स्थापना करी थी। एंड गाइज यार सेशन को शेयर और लाइक जरूर करो जल्दी से, बिल्कुल, और जल्दी से सेशन को यार शेयर और लाइक जरूर करेगा। चलिए साहिल सर क्या हाल है? ओके, कौन से युद्ध के बाद बाबर ने गाजी का टाइटल लिया था? देखो बाबर ने सबसे पहले 21 अप्रैल 1526 में, ठीक है, 21 अप्रैल 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी थी और बाबर पहला व्यक्ति था जिसने भारत में बारूद या तोप खाने का यूज करा था, ठीक है। फिर बाबर की इसके बाद 1527 में लड़ाई होती है बैटल ऑफ खानवा, ये राणा सांगा के विरुद्ध होती है। राणा सांगा, ओके, राणा, ओके, राणा सांगा के विरुद्ध, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये पानीपत का तो 1526 में हुआ था और इसमें पहली बार बारूद का प्रयोग करा गया था। किसका प्रयोग करा गया था? बारूद का। बैटल ऑफ खानवा 1527 में होती है और इसमें राणा सांगा के विरुद्ध लड़ता है। किसके? राणा। और इसको युद्ध को एक धर्म युद्ध बना देता है, जिहाद का नारा देता है इसमें। इसमें किसका नारा देता है? जिहाद का, और खुद अपना गाजी का टाइटल लेता है, ओके। और बैटल ऑफ काबुल तो इसने 1504 में करी थी और बैटल ऑफ घाघरा ये 1529 में था, ठीक है, 1529 में बैटल ऑफ घाघरा का युद्ध था, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्सस किसके द्वारा लाया गया था? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्सस था क्या कि भाई जो भी भारत में देसी रियासत यानी राजा होगा, अगर उसकी खुद की संतान नहीं है तो उसकी संतान को किसके द्वारा, किसके आ, उसकी संतान को ब्रिटिश साम्राज्य, सॉरी, उसके साम्राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया जाएगा अगर उसकी खुद की संतान यानी बायोलॉजिकल उसका कोई वायरस नहीं है। तो ये लॉर्ड डलहौजी लाया था, 1848 में लाया था और सबसे पहले ये सतारा पे लागू हुई थी, सतारा, ओके, सतारा महाराष्ट्र में पड़ता था। लॉर्ड कैनिंग भारत का पहला वॉइसरॉय था, फर्स्ट वॉइसरॉय था, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग भारत का क्या था? पहला वॉइसरॉय था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगला question, who founded the Indian Statistical Institute? तो इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट की स्थापना करी थी पीसी महालनोबिस में। ध्यान रखेगा, इनका जन्मदिन 29 जून को आता है और राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के तौर पर, नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे के तौर पर हम मनाते हैं पीसी महालनोबिस। चलिए अगला क्वेश्चन, ओके, सर गैरी, जल्दी से बताओ, sir Garry Garfield Sobers trophy ICC cricketer of the year, कौन सा ऐसा खिलाड़ी बना है जिसे सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी और ICC cricketer of the year का अवार्ड दिया गया है? तो वो कौन सा है आपका? विराट कोहली। महेंद्र सिंह धोनी को आपका दिया गया है स्पिरिट ऑफ द डेकेड का अवार्ड दिया गया है, स्पिरिट ऑफ द डेकेड का अवार्ड दिया गया है, ठीक है। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, कौन सा डिजीज? इंसुलिन। इंसुलिन जो है हमारे खून में किसको कंट्रोल करता है? शुगर को कंट्रोल करता है। तो इंसुलिन की अगर कमी हो जाए तो हमें डायबिटीज हो जाती है। ध्यान रखिएगा, एक व्यक्ति था जिनका नाम था Charles Banting, okay, Charles Banting, ठीक है। चार्ल्स बेंटिंग ने आर्टिफिशियल इंसुलिन बनाया था। क्या बनाया था? Artificial insulin. आजकल लोग लेते हैं आर्टिफिशियल इंसुलिन। किसने बनाया था आपका? इंसुलिन। चार्ल्स बेंटिंग ने आर्टिफिशियल इंसुलिन बनाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? तो नेशनल साइंस डे आपका 28 फरवरी को मनाया जाता है। नेशनल साइंस डे आपका कब मनाया जाता है? तो नेशनल साइंस डे आपका 28 फरवरी को मनाया जाता है। 2 फरवरी को रामसर, ओके, रामसर डे या आपका वेटलैंड डे मनाया जाता है, ठीक है, वेटलैंड डे मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा भारत में कितनी रामसर साइट है, तो भारत में ध्यान रखो बेटा आपकी कितनी रामसर साइट है, भारत में इस वक्त बयालीस रामसर साइट है, कितनी? बयालीस, ठीक है। सबसे बड़ी चिल्का है, सबसे छोटी रेणुका झील है। ओके, एच डी एफ पुरुष हॉकी टीम, ओके अगर देखा जाए एफ आई एच, ध्यान रखिएगा पहली बात एफ आई एच का जो मुख्यालय है वो स्विट्जरलैंड के एक शहर लसाने में पड़ता है। और ध्यान रखिएगा भारत की इसमें चौथी रैंक है, इसमें क्या है? चौथी रैंक है। और दो हज़ार तेईस में उड़ीसा में हॉकी वर्ल्ड कप होगा, क्या होगा? हॉकी वर्ल्ड कप, जल्दी से बताओ, हॉकी वर्ल्ड कप आपका दो हज़ार तेईस में उड़ीसा में होगा। और आपको यहाँ पे एक चीज़ और मैं बता दूं, आप ये बताओ वुमेन हॉकी वर्ल्ड कप आपका कहाँ पे होगा? वुमेन हॉकी वर्ल्ड कप, ठीक है, जल्दी बताओ वुमेन हॉकी वर्ल्ड कप आपका कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? ओके जल्दी से बताओ ये आपका कहाँ पे आयोजित होगा? ये उन्नीस सौ चौहत्तर से होने जा रहा है और लास्ट टाइम दो हज़ार अठारह में हुआ था। ओके तो अब अगला कहाँ पे होगा women hockey world cup? Okay जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, और सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करेगा। दो हज़ार बाईस में जो वुमेन हॉकी वर्ल्ड कप है ना वो आपका कहाँ पे होगा? स्पेन, नीदरलैंड, इनमें होगा। कहाँ पे होगा? स्पेन, नीदरलैंड में होगा, ठीक है, women hockey world cup. Okay अब ये जो है ना आपके रामसर साइट पे क्वेश्चन है, तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। ये अभी हाल ही में जोड़ी गई रामसर साइट है। जैसे कीथम झील है, ये आगरा में है, इसे सुर सरोवर बोला जाता है। इसे क्या बोला जाता है? सुर सरोवर बोला जाता है, सरोवर। कीथम झील को क्या बोला जाता है? सुर सरोवर। तो ये आपका आगरा में पड़ती है, ठीक है। कबल ताल, इसे कंवर ताल, ये आपका बिहार में पड़ती है, बिहार की है, ठीक है। और लोनार झील ये महाराष्ट्र के बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है, ठीक है। और आसन ये उत्तराखंड की सबसे पहली रामसर साइट है, ये उत्तराखंड की क्या है? सबसे पहली रामसर साइट है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ए का फोर होगा, यानी फर्स्ट का क्या होगा? फोर होगा। ओके इसका क्या होगा? फर्स्ट का क्या होगा? फोर होगा। तो ये फोर किसका है? ओके ओके फोर किसका होगा? फोर होगा आपका फर्स्ट का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। राष्ट्रीय विकास परिषद, देखो एक प्लानिंग कमीशन होता था, ठीक है, प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन का काम क्या होता था? प्लानिंग कमीशन का काम होता था भारत में आ, पांच पंचवर्षीय योजना बनाना। तो इसकी स्थापना पंद्रह मार्च, ओके, इसकी स्थापना पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुई थी। और जो ये पंचवर्षीय योजना बनाता था इसको लागू कौन करता था, इसको रेक्टिफाई उसे पास कौन करता था? तो उसे राष्ट्रीय विकास परिषद करता था, जिसकी स्थापना 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुई थी। अगला क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब की गई थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना आपकी बेलूर, ये बेलूर आपका उसमें पड़ता है आ, कोलकाता में, और स्वामी विवेकानंद ने करी थी स्थापना। किसने करी थी? स्वामी विवेक विवेकानंद ने इसकी स्थापना करी थी, ठीक है। स्वामी विवेकानंद ने इसकी स्थापना करी थी अठारह सौ सत्तानवे में, ठीक है। और आपका 1875 में तो आपको पता है किसकी स्थापना हुई है, आर्य समाज। और ये किसने करी है? दयानंद सरस्वती ने करी है। किसने करी है? दयानंद सरस्वती ने इसकी स्थापना करी है। आगे बढ़ते हैं। ओके, दक्षिणी गंगा किसे कहा जाता है? तो दक्षिणी गंगा आपका गोदावरी को कहा जाता है। गोदावरी को गौतमी नदी भी कहा जाता है। क्या बुलाया जाता है? गौतमी नदी भी बुलाया जाता है, क्योंकि गौतम ऋषि ने इसको उत्पन्न करा था। गौतमी नदी के साथ साथ गोदावरी को वृद्ध गंगा भी बुलाया जाता है। क्या बुलाया जाता है? बूढ़ी गंगा। तो बूढ़ी गंगा, दक्षिणी गंगा, गौतमी, आपका किसको बुलाया जाता है? गोदावरी को। कावेरी को दक्षिण की गंगा बुलाया जाता है। कावेरी को दक्षिण की गंगा के नाम से जाना जाता है। कावेरी को दक्षिण की गंगा के नाम से जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन। सबसे पहले भारत रत्न, भारत रत्न पुरस्कार 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को सबसे पहले दिया गया था। सबसे पहले किसे दिया गया था? आपका सी राजा गोपालाचारी। सबसे पहले सी राजा गोपालाचारी, फिर आपका एस राधाकृष्णन, तीसरे नंबर पे आपको सी वी रमन, और चौथे नंबर में आपको किसको मिला था? एम विश्वेश्वरैया को मिला था। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, भोपाल गैस त्रासदी। भोपाल गैस त्रासदी 2 या 3 दिसंबर के दिन उन्नीस सौ चौरासी में ये घटित हुई थी भोपाल गैस त्रासदी। तो भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस लीक हुई थी? Methyl isocyanate. Okay, methyl isocyanate gas leak हुई थी। और ध्यान रखेगा इसमें आपका यूनियन कार्बाइड एक फैक्ट्री थी, उसमें ये गैस के रिसाव के कारण ये हुआ था। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। ओके, सबसे ज़्यादा साउंड की स्पीड किस में होती है? सिल्वर में, एल्यूमिनियम में, कॉपर में या गोल्ड में? तो सबसे ज़्यादा जो साउंड की स्पीड होती है यानी ध्वनि का वेग होता है वो आपका एल्यूमिनियम में ज़्यादा होता है, चौंसठ सौ बीस मीटर पर सेकेंड होता है। गोल्ड जो होता है ना, ये सबसे ज़्यादा मलिएबल, मलिएबल का मतलब होता है कि आपका ना इसे शीट में बदला जा सकता है, सबसे ज़्यादा मलिएबल होता है और सबसे ज़्यादा डक्टाइल भी होता है। डक्टाइल का मतलब होता है वायर में कन्वर्ट किया जा सकता है। किस में कन्वर्ट किया जा सकता है? वायर में कन्वर्ट किया जा सकता है। और ध्यान रखिएगा कॉपर जो होता है ऊष्मा यानी हीट का सबसे बढ़िया सुचालक होता है, और सिल्वर जो होता है वो आपका विद्युत का सबसे बड़ा बढ़िया सुचा, सुचालक होता है। अच्छा, कॉपर जो है ना सबसे पहली धातु है ये, ठीक है, सबसे पहली धातु, ओके, सबसे पहली धातु है जो मानव द्वारा यू प्रयोग की गई थी, यानी मानव ने अगर सबसे पहले किसी धातु का उपयोग करा था वो कौन सा था? कॉपर। ओके, हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। ओके, फादर ऑफ वैक्सीनेशन, आप जान रहे हो इतना वैक्सीनेशन का चल रहा है, तो फादर ऑफ वैक्सीनेशन किसे कहा जाता है? एडवर्ड जेनर को, क्योंकि इन्होंने चेचक के टीके की खोज करी थी। चेचक के टीके को हम क्या बोलते हैं? स्मॉल पॉक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्मॉल पॉक्स बोलते हैं। चेचक के टीके की खोज करी थी और चेचक के टीके को क्या बोलते हैं? Small pox. Louis Pasteur, Louis Pasteur ने भाई आपका रेबीज, ठीक है, रेबीज और आपका टिटनस है, टिटनस को भाई टिटनस, टिटनस को ना लॉक जॉ डिजीज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लॉक जॉ डिजीज, ठीक है, लॉक जॉ डिजीज इसकी करी थी।
जॉनस लाक ने आपका पोलियो, ठीक है, पोलियो, और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने विश्व की सबसे पहली एंटीबायोटिक पेनिसिलिन का आविष्कार करा था। पेनिसिलिन आपका फंगस से बनाई जाती है, ये एंटीबायोटिक होती है, यानी एंटीबैक्टीरियल। वायरस के खिलाफ कोई मेडिसिन नहीं बनती है, ठीक है, उसके खिलाफ केवल वैक्सीन बनती है। तो फादर ऑफ वैक्सीनेशन किसे कहा जाता है? एडवर्ड जेनर को। ओके, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। चोमोलुंगमा कौन से राज्य में, कौन से <clears throat> देश में स्थित है? देखो जो माउंट एवरेस्ट है ना, ओके, एवरेस्ट जो नाम इसे रखा गया है, एवरेस्ट जो नाम रखा गया है इसका, वो तो 1860 में सर जॉर्ज एवरेस्ट इंडिया का नक्शा बना रहे थे, उनके नाम पे रखा गया। ये जो माउंट एवरेस्ट है ना, एक तरफ तिब्बत में है और एक तरफ ये नेपाल में, यानी नेपाल और तिब्बत के बीच में है, ठीक है। नेपाल में तो इसे बुलाया जाता है सागर माथा, ठीक है, नेपाल में तो किस नाम से बुलाया जाता है? सागर माथा के नाम से। तिब्बत में से बुलाया जाता है चोमोलुंगमा के नाम से। तिब्बत में से किस नाम से बुलाता है? चोमोलुंगमा के नाम से। हाल ही में नेपाल ने इसकी आधिकारिक हाइट बताई है, इसकी हाइट इस वक्त कितनी है? आठ eight eight four eight point eight six metre है, ठीक है। आ, सबसे पहले उन्नीस सौ तिरसठ में इसमें चढ़ने वाले व्यक्ति थे एडमंड हिलेरी, ठीक है, एडमंड हिलेरी और तेनजिंग था, तेनजिंग, ओके, तेनजिंग शेरपा, तेनजिंग शेरपा, एडमंड हिलेरी और तेनजिंग शेरपा ने सबसे पहले इस पे चढ़ाई करी थी। और अगर पूछा जाए कौन महिला जो आपका सबसे पहले एवरेस्ट पे चढ़ी थी, तो वो एक जापान की महिला थी जिनका नाम था Junko Tabei. Okay, Junko Tabei, Junko Tae, okay, Junko Tabei, ये आपकी पहली महिला थी जो आपका एवरेस्ट पे सबसे पहले चढ़ रही थी। अगला क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। भूटान तो नहीं होगा इसका आंसर, गलत है, ठीक है, भूटान में नहीं पड़ता। ओके, बगलिहार डैम किस पे है? तो देखो सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी, सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी, सबसे, ओके, सबसे बड़ी, ओके, सबसे बड़ी सहायक नदी, ओके, सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? चेनाब है। ओके, चेनाब पे आपका बगलीहार डैम भी है, इस पे तीन डैम है, एक तो बगलीहार डैम है, ठीक है, बगलीहार, एक आपका सलाल और एक आपका और है दुलस्ती, ओके, दुलहस्ती, ओके, ये आपका इस पे डैम बने हुए हैं, बगलीहार, सलाल, दुलहस्ती। ध्यान रखिएगा चेनाब नदी पर, चेनाब नदी पर आपका दो ब्रिज है, एक तो विश्व का सबसे ऊंचा ब्रिज जिसे चेनाब ब्रिज के नाम से जानते हैं, ठीक है, जिसे चेनाब ब्रिज के नाम से जानते हैं, ये विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है, सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है, ठीक है, विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है चेनाब ब्रिज। और ध्यान रखिएगा इसी पे ही एक और ब्रिज बन रहा है जिसका नाम है अंजी खड्ड ब्रिज, ठीक है, अंजी खड्ड ब्रिज।
अज्जी खड ब्रिज है, ये क्या है? तार वाला, तार से बना पुल है ये, तार से बना पुल, पहला भारत का ऐसा पुल जो केवल तार से बना होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ बिल्कुल, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। कौन सा, कौन सी नदी सबसे ज्यादा देशों से होकर गुजरती है? और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। कौन सी नदी? तो ध्यान रखेगा डनूबे जो नदी है आपका दस देशों से होकर गुजरती है। ये यूरोप की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, दू, दूसरी सबसे लंबी नदी है, क्योंकि यूरोप की जो सबसे, ओके, यूरोप की सबसे लंबी नदी जो है, यूरोप की जो सबसे लंबी नदी है वो वोल्गा है, लेकिन ये पूरी तरीके से आपका रशिया में है, कैस्पियन सागर में जाके गिरती है। लेकिन आपका डनूबे है दस देशों से होकर गुजरती है। राइन नदी को, राइन नदी को हम क्या बोलते हैं? राइन नदी को हाईवे ऑफ यूरोप बोला जाता है। राइन नदी को क्या बोला जाता है? हाईवे ऑफ यूरोप बोला जाता है, ठीक है। राइन नदी को हाईवे ऑफ यूरोप कहा जाता है। और अमेज़न तो विश्व की सबसे बड़ी नदी है और ये आपका साउथ अमेरिका महाद्वीप में पड़ती है। किसमें पड़ती है? साउथ अमेरिका महाद्वीप में पड़ती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगला, कौन सा तारा सूर्य का सबसे निकटतम तारा है? देखो अगर जैसे सूर्य है, ओके, तो सूर्य के पास अगर पूछा जाए कि सूर्य का निकटतम तारा, तो सूर्य का निकटतम तारा तो आपका हो गया प्रॉक्सिमा सेंचुरी, ठीक है, सूर्य का निकटतम तारा। और अगर पूछ लिया जाए सूर्य का निकटतम सूर्य, तो सूर्य का निकटतम सूर्य आपका अल्फा सेंचुरी कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा? अल्फा सेंचुरी, ठीक है। सूर्य का निकटतम तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी, सूर्य का निकटतम सूर्य अल्फा सेंचुरी। सीरियस जो है ये हमारी गैलेक्सी का सबसे बड़ा, ओके, सबसे बड़ा तारा है, ठीक है, सबसे बड़ा तारा हमारी गैलेक्सी का सबसे बड़ा तारा है आपका सीरियस। हमारी गैलेक्सी कौन सी है? दुग्ध मेखला, मंदाकिनी जिसे हम बोलते हैं, यानी मिल्की वे, ओके। अब इस क्वेश्चन का बिमस्टेक में कितने, कौन सा बिमस्टेक का देश नहीं है, कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा? बिमस्टेक, बिमस्टेक की फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative Multi Sectoral, okay, Technical Economic Cooperation. ये 1997 में बनी थी। और गाइस यार सेशन को यार शेयर वेयर कर दो यार, थोड़ा सा प्रेम दिखा दो सेशन को यार, शेयर वेयर जरूर करिएगा जरा, सेशन को शेयर करो ताकि और स्टूडेंट भी हमारे साथ जुड़ सकें। फटाफट जल्दी से सेशन को शेयर करो ताकि और लोग भी हमारे साथ जुड़ सकें। और फटाफट जल्दी से सेशन को शेयर करो यार, ओके, सेशन को शेयर वगैरह ज़रूर करिएगा, ओके। और बस इतना एक है कि एक बार ज़रा सेशन को आप शेयर कर दें ताकि मैक्सिमम लोग हमसे जुड़ सकें। जल्दी से वही सेशन को शेयर वगैरह कर दीजिए, ओके। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बिमस्टेक, ओके। जल्दी से बताएगा what will be the answer of this question कि बिमस्टेक के सदस्य देश कौन से हैं।
ओके, विद्या सिन्हा ने इसका आंसर बताया ऑप्शन नंबर डी। ओके, हाँ बिल्कुल, क्योंकि इंडोनेशिया जो है ना वो आसियान का दे, आसियान का, और बल्कि आसियान का हेडक्वार्टर तो इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता में ही पड़ता है। आसियान का तो हेडक्वार्टर इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता में ही पड़ता है। नीरज गुड आफ्टरनून सर, जय हिंद। तो ओके, अगला वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहाँ पड़ता है? देखो लसाने में आपका ना दो इंटरनेशनल, दो, एक तो आपका फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी का हेडक्वार्टर है और आपका ना international Olympic committee commission, international Olympic committee का हेडक्वार्टर है। ओके, आपका 2023 में जो वर्ल्ड कप है आपका कौन सा हॉकी का, वो आपका कहाँ पे होगा? भारत में होगा। और ध्यान रखिएगा 2024 में पेरिस में होंगे ओलंपिक। अभी तो इस साल टोक्यो में है, पेरिस में ओलंपिक होंगे। और पेरिस में जो ओलंपिक होंगे ना उसमें ब्रेक डांस को इंक्लूड किया गया। किसको इंक्लूड किया गया? ब्रेक डांस को इंक्लूड किया गया है, ध्यान रखिएगा। जूरिच में आपका फीफा का हेडक्वार्टर है। जूरिच में आपका किसका हेडक्वार्टर है? फीफा का। और फीफा वर्ल्ड कप आपका 2022 का, 2022 का तो कहाँ पे होगा? कतर में होगा। ओके, कतर में होगा। और 2026 का, 2026 का यूएसए में होगा। 2026 का कहाँ पे होगा? यूएसए में होगा। FIFA women world cup, okay, women world cup जो फीफा का है वो आपका ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा। ओके, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा 2023 में, ठीक है, 2023 में। देखो मैं कितनी सारी जानकारी दे रहा हूँ आपको। मैड्रिड में आपका जो स्पेन की कैपिटल है, मैड्रिड में आपका वर्ल्ड टूरिज्म, ओके, विश्व tourism organisation, okay, WTO, WTO trade organisation नहीं है, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है। रोम, जिसे शाश्वत शहर बोलते हैं, एटर्नल सिटी हम बोलते हैं, तो रोम में आपका किसका हेडक्वार्टर? रोम में आपका दो का है, एक तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ठीक है, इसे आपका वो दिया गया है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को आपका क्या दिया गया है? नोबेल प्राइज दिया 2020 में। और आपका फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का भी हेडक्वार्टर पड़ता है आपका इसमें। चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ फटाफट जल्दी से, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करो, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ओके, हम्म, तो सेशन को यार शेयर वेयर कर दो फटाफट जल्दी से सभी लोग। ओके, अच्छी नहीं लग रही है क्या क्लास? ओके, जल्दी से भाई सेशन को यार शेयर वेयर कर दो, एटलीस्ट यार 25 स्टूडेंट्स तो कर दीजिए, बस और कुछ नहीं चाहिए, 25 स्टूडेंट्स कर दो यहाँ पे, और कुछ नहीं चाहिए। तो जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
ओके, जो गलत है आपका, गलत इसमें मैं आपको ढूंढना है। ओके, इसमें आपको गलत, बिल्कुल सूरज कुमार ने इसका आंसर एकदम सही दिया है, ठीक है। हाँ, तो जो बर्लिन है वो आपका राइन नदी के किनारे नहीं है, बर्लिन आपका स्प्री नदी के किनारे है, ठीक है। कौन सी? स्प्री नदी के किनारे है, ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से अगर पूछा जाए वॉशिंगटन, ठीक है, वॉशिंगटन, वॉशिंगटन आपका डीसी जो है ये आपका पोटोमैक रिवर के किनारे, कौन से? पोटोमैक रिवर के किनारे स्थित है, ठीक है, पोटोमैक नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आ, Australia, China, India, USA. Okay, जल्दी से बताओ। Okay, Australia, China, India, USA. Railway के लिए करंट अफेयर कहाँ से पढ़े? एसएससी अड्डा पे आप जा सकते हैं सर, उसमें रोज करंट अफेयर की क्लास होती है, वहाँ से पढ़ो, नहीं तो आप एसएससी अड्डा 24/7 की ऐप डाउनलोड कर लो, उस पर आपको करंट अफेयर की क्विज फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, उसे करते रहो, ठीक है। तो जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखो ऑस्ट्रेलिया में जो तूफान होता है उसे विली विली बोलते हैं, यूएसए में उसे हरिकेन बोलते हैं, चाइना में टाइफून बोलते हैं, भारत में साइक्लोन बोलते हैं, ठीक है। भारत में क्या बोलते हैं? साइक्लोन। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या होगा। इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number, sorry, option number B इसका आंसर होगा, ठीक है। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। ओके, बी इसका आंसर होगा, बिल्कुल बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। हम्म, कोई बात नहीं, लंच टाइम है तो क्या हुआ। ओके, अब इनमें से कौन सा आपका आ, गलत मिला हुआ है? ओके, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Okay, which of the following is correctly match. देखो आसियान का हेडक्वार्टर आपका बैंकॉक में नहीं है, जकार्ता में है, ठीक है। जो आपकी किसकी कैपिटल है, जो आपकी, ओके, हम्म, जय भीम सर, ठीक है। तो आपका आसियान का जो आपका हेडक्वार्टर है वो आपका किस में पड़ता है? जकार्ता में। आईओआरए का आपका पोर्ट लुइस किस में पड़ता है? पोर्ट लुइस, पोर्ट लुइस आपका जो है हम्म, कहाँ पड़ता है? मॉरिशस में पड़ता है, उसमें है, ठीक है, मॉरिशस। और बिमस्टेक का आपका ढाका में पड़ता है, किसमें पड़ता है? ढाका में। ओके, काठमांडू में तो सार्क का हेडक्वार्टर है, किसका हेडक्वार्टर है? सार्क का। देखो यहाँ पे आपको मैंने सारे हेडक्वार्टर करा दिए हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। और सेशन को यार गाइस, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करो। <coughs> ओके, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला question, which state only natural passage between Atlantic and Pacific Ocean? Okay, which state is the natural passage between Atlantic and Pacific Ocean? ठीक है, तो अटलांटिक और पैसिफिक ओशन के बीच कौन सी स्टेट है? तो ध्यान रखो ये आपका इस तरीके से आपका साउथ अमेरिका महाद्वीप पड़ता है आपका, ये क्या है आपका साउथ अमेरिका महाद्वीप है। और जो ये साउथ अमेरिका महाद्वीप है ओके, मैगलेन एक व्यक्ति था जिसने सोलह सोलहवीं शताब्दी में ना पूरे विश्व का चक्कर लगाया था। तो ध्यान रखिएगा, जय हिंद रीना बोरा। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ये मैगलेन स्ट्रेट है, ये आपका ना एक तरफ अटलांटिक ओशियन और एक तरफ पैसिफिक ओशियन, दोनों को एक दूसरे से जोड़ती है। अटलांटिक ओशियन और पैसिफिक ओशियन का जोड़ती है। ओके, हम्म, फिर जिब्राल्टर जो है आपका स्पेन, ओके, स्पेन और आपका मोरक्को के बीच है। ओके, स्पेन और मोरक्को के बीच है। एक तरीके से कहूँ कि यूरोप और यूरोप और आपका किसके बीच है? अफ्रीका महाद्वीप के बीच है। यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप, देखो ऐसे ये आपका अफ्रीका महाद्वीप है इस तरीके से, ठीक है, और ये इधर आपका यूरोप है, ठीक है, इधर ये आपका यूरोप है। तो आपका यहाँ पर आपका ये कौन सा पड़ता है? आपका जिब्राल्टर। एक तरफ ये किसे किसे जोड़ता है? अटलांटिक ओशियन और भूमध्य सागर, मेडिटेरियन सी को, अटलांटिक ओशियन और मेडिटेरियन सी को से जोड़ता है। ओके, फिर ध्यान रखेगा बाब अल मंडब, ये बाब अल मंडब जो है वो यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से अरब का ये पठार है, ये आपका एशिया का भाग हो गया, एशिया का, और ये अफ्रीका का। तो ये जो बाब अल मंडब है ये आपका किसके बीच है? जिबूती, ओके, जिबूती और आपका यमन के बीच है। किसके बीच है? जिबूती और यमन के बीच है, और ये एशिया और अफ्रीका को अलग करता है। बेरिंग स्टेट आपका यूएसए और रशिया के बीच है। बेरिंग स्टेट आपका यूएसए और रशिया के बीच स्थित है। जय हिंद। ओके राजपूत। ओके, अगला क्वेश्चन, कौन सी कंट्री जिससे ट्रॉपिक ऑफ इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन होकर गुजरती है? तो ट्रॉपिक ऑफ इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन एक ही देश से होकर गुजरता पूरे विश्व में, वो है ब्राजील, ठीक है, वो कौन सा? ब्राजील। और ध्यान रखिएगा एक चीज़ कि भाई आपका जो वो है ना, अगर आप देखें तो आपका जो अफ्रीका महाद्वीप है, अफ्रीका महाद्वीप यानी अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो है इससे ना ये तीनों रेखा यानी आपका कर, कैंसर कर्क रेखा भी, ओके, भूमध्य रेखा इक्वेटर भी, और आपका इक्वेटर के अलावा आपका क्या बोलते हैं इक्वेटर भी, और आपका वो बोलते हैं इक्वेटर के अलावा मकर रेखा यानी कैप्रिकॉन, ठीक है, कैप्रिकॉन, ये तीनों ही रेखाएं होकर गुजरती है, कैप्रिकॉन, ये तीनों ही रेखाएं होकर गुजरते हैं। ओके, चलो very good, option number B इसका राइट आंसर है। हाँ, तीनों गुजरती है।
लाइट का नेचर कैसा होता है? तो आप सभी जानते हो लाइट का नेचर कैसा होता है, दोहरा होता है, क्योंकि लाइट वेव की तरह भी बिहेव करता है, पार्टिकल की तरह। अब रिफ्लेक्शन हो गया, रिफ्रैक्शन हो गया, डिस्पर्जन हो गया, स्कैटरिंग हो गया, ये आपका लाइट का वेव थ्योरी हो गया। पार्टिकल थ्योरी में आपका क्या आ जाएगा? फोटोन आ जाएगा। पार्टिकल थ्योरी में क्या आ जाएगा? फोटोन आ जाएगा। तो उसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ओके, यानी दोनों की तरह बिहेव करता है। ओके, दोनों की तरह क्या करता है? बिहेव करता है। Okay, best reflector of light, तो बेस्ट रिफ्लेक्टर ऑफ लाइट आपका सिल्वर को कहा जाता है। बेस्ट रिफ्लेक्टर ऑफ लाइट किसे कहा जाता है? आपका सिल्वर को बेस्ट रिफ्लेक्टर ऑफ लाइट कहा जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तारे का रंग किसका सूचक होता है? तो ध्यान रखेगा तारे का रंग जो है ना हमेशा उसके तापमान को बताता है। किसको बताता है? तापमान को बताता है। तारे का रंग हमेशा क्या बताता है? तापमान को बताता है। ध्यान से सुनेगा, अगर तारे का रंग आपका ब्लू है, ठीक है, तो वो आपकी युवावस्था में है। अगर तारे का रंग नीला है तो युवावस्था में है और उसका काफ़ी अधिक तापमान है। तारे का रंग अगर लाल है तो वो आपका वृद्ध अवस्था में है और उसका टेम्परेचर कम है। तो लाल का मतलब क्या हो गया? लाल का मतलब है कम और ब्लू का मतलब हो गया अधिक। ठीक है, ब्लू का मतलब अधिक। ओके, अगर बिल्कुल। अगला, धूप के चश्मे का क्या पावर होता है? तो धूप के चश्मे का देखो जो लेंस होता है, चश्मे का लेंस, अभी ये जो है ये आपका एंटी ग्लेयरिंग है। ओके, ये नज़र का चश्मा नहीं है, लेकिन केवल क्या है, एंटी ग्लेयरिंग है। तो इसका आपका ज़ीरो। और आपका लेंस का जो पावर होता है वो किसमें मापते हैं? डायोप्टर में मापते हैं। किसमें मापते हैं? डायोप्टर में। और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। आपका शेविंग के लिए हम कौन सा मिरर यूज़ करते हैं? तो शेविंग के लिए हम कॉन्केव मिरर को यूज़ करते हैं। किसको यूज़ करते हैं? कॉन्केव मिरर को यूज़ करते हैं। मायोपिया, अगर किसी को मायोपिया हो जाए तो जल्दी से बताओ मायोपिया में कौन सा लेंस यूज़ किया जाता है? Okay, myopia is corrected by which lens? जल्दी से बताओ मायोपिया कौन से लेंस से दूर किया जाता है? तो कॉन्केव लेंस से मायोपिया को दूर किया जाता है। किससे किया जाता है? कॉन्केव लेंस से मायोपिया को दूर किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। और गाइस सेशन को शेयर वेयर कर दो यार, बिल्कुल ही बहुत ही कम स्टूडेंट है। रंगीन टीवी में, ओके, कलर इन टेलीविजन, ठीक है, colour in television produced by, okay जल्दी से बताओ colour in television produced by, okay जल्दी से बताओ colour, okay in television, okay अब तो खैर एलईडी वगैरह आ गई हैं, ठीक है, television produced by, colour in television is produced by, जल्दी से बताओ इसका क्या ना होगा, is produced by Combination of which colour. Okay, कौन कौन से कलर्स को इसमें यूज़ किया जाता है, जल्दी से बताओ कौन से कलर को इसमें यूज़ किया जाता है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। कॉनकेव हो गया इसका आंसर, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर, रेड ग्रीन ब्लू या रेड येलो ग्रीन। ओके, 52 का बी इसका आंसर होगा, red green blue. Okay, very good. आगे बढ़ते हैं। एक दंत चिकित्सक कौन सा यूज़ करता है? तो दंत चिकित्सक भी आपका कनकेव मिरर यूज़ करता है। इसमें छोटी चीज़ बड़ी दिखाई देती है। ओके, इसमें छोटी चीज़ क्या दिखाई देती है? बड़ी दिखाई देती है। अगला क्वेश्चन, ओके, दीर्घ दृष्टि दोष। तो अगर मायोपिया के लिए हम कॉनकेव को यूज़ करते हैं तो दीर्घ दृष्टि दोष के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? कॉन्वेक्स को यूज़ करेंगे। क्या करेंगे? कॉन्वेक्स को यूज़ करेंगे। जी हाँ, बिल्कुल। ओके, हवा का बुलबुला। ओके, हवा का बुलबुला कैसा होता है, कौन से लेंस का काम करता है? तो कॉनकेव लेंस का काम करता है। हवा का बुलबुला आपका कैसा काम करता है? कॉनकेव लेंस का काम करता है। ठीक है, और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, समुद्र किसके कारण नीला दिखाई देता है? तो प्रकाश के परिकिरणन यानी स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण। तो इसका आंसर आपका क्या है? बी, बी, क्योंकि आपका क्या है ना, सबसे ज़्यादा प्रकाश का परिकिरणन होता है तो जो वॉयलेट इंडिगो ब्लू है सबसे ज़्यादा अपने आसपास के वातावरण में घुलती है, इसी वजह से हमारा जो है नीला दिखाई देता। आगे बढ़ते हैं रेटिना पे। रेटिना पे जो इमेज, आप अगर आपका ये आँख है, ठीक है, इस तरीके से, तो ये जो आपका ये है ना, ये वाला भाग रेटिना, तो हमारी जो आँख के रेटिना पे इमेज किस पे बनती है? रेटिना पे बनती है। तो हमारी आँख पे जो रेटिना पे इमेज बनती है छोटी बनती है लेकिन उल्टी बनती है, smaller than object and inverted, छोटी बनती है और कैसी बनती है? उल्टी बनती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, लाल प्रकाश को खतरे के संकेत में उपयोग किया जाता है। लाल प्रकाश को खतरे के संकेत में क्यों उपयोग किया जाता है? जल्दी से बताओ, लाल प्रकाश को खतरे के संकेत में क्यों उपयोग किया जाता है? तो लाल प्रकाश को खतरे के संकेत में क्यों प्रयोग किया जाता है? क्योंकि इसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है, तो अपने आसपास के वातावरण में बहुत कम घुलता। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question, which one of the following is the middle in the rainbow. Rainbow के मध्य में कौन सा रंग होता है? V I B G Y O R, VIBGYOR. ठीक है, तो आपका ग्रीन इसके मध्य में होता है। क्या होता है? ग्रीन इसके मध्य में होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। ओके, दो फ्लैट मिरर रखे जाएं, दो फ्लैट मिरर रखे जाएं तो कितनी इमेज बनेंगी? तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है three sixty by theta, three sixty by theta minus one. तो अगर आप देखें तो तीन सौ साठ बटे छः, साठ, ओके माइनस एक, इससे कट के आपका कितना आ जाएगा? पाँच आ जाएगा। तो यानी आपका कितना आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, मिरर फार्मूला कौन सा है? दर्पण सूत्र। तो one by one by V, one by V is equal to one by F, ये आपका क्या होता है? मिरर फार्मूला होता है। ये आपका क्या है? मिरर फार्मूला होता है। और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। अगला क्वेश्चन, कौन सी ऐसी झील है जो तीन देशों के बीच में बाउंड्री बनाती है? कौन सी ऐसी झील है जो तीन देशों के बीच में क्या बनाती है? बाउंड्री बनाती है। तो जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ओके, हम्म, बिल्कुल बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर दे रहे हो और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। कौन सी ऐसी झील है जो तीन देशों के बीच में बॉर्डर बनाती है? फटाफट जल्दी से बताओ क्या होगा इसका आंसर। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। <clears throat> तो लेक विक्टोरिया ये अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है, ध्यान रखिएगा, और नील नदी का उद्गम स्थल भी है। इसके बराबर में ही एक और झील है लेक टंगनीके, ये विश्व की सबसे लंबी झील है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा? लेक विक्टोरिया। ध्यान रखिएगा लेक विक्टोरिया नील नदी का। बैकाल सबसे गहरी झील है, बैकाल तो क्या है? सबसे गहरी झील है, ठीक है। और वोन सबसे खारी झील है, ठीक है, सबसे खारी, खारी यानी इसमें नमक अधिक है। और विक्टोरिया तो आपको पता ही है। चलिए ओके आगे बढ़ते हैं। ओके, इसके बाद ओनली प्लैनेट जो फेजेस में हमें दिखाई देता है, ठीक है, ओनली प्लैनेट जो हमें फेजेस में दिखाई देता है तो वो आपका कौन सा दिखाई देता है? वीनस, ठीक है। वीनस जो है हमारे सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह भी है, हॉटेस्ट प्लैनेट है। अर्थ को क्या बुलाया जाता है? ब्लू प्लैनेट बुलाया जाता है, ठीक है। जुपिटर आपका सबसे बड़ा लार्जेस्ट प्लैनेट है और सैटर्न आपका येलो के साथ साथ आपका क्या है? सबसे हल्का ग्रह, लाइटेस्ट प्लैनेट भी है। क्या है? लाइटेस्ट प्लैनेट भी है, लाइटेस्ट प्लैनेट भी है। और वीनस को तो आपका मॉर्निंग और इवनिंग स्टार भी बुलाया जाता है, मॉर्निंग एंड इवनिंग स्टार भी इसे बुलाया जाता है, ठीक है, इवनिंग स्टार भी इसे बुलाया जाता है, ठीक है। और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं। ओके, फेजेस मतलब सुबह के समय पूर्व में दिखाई देता है और आपका शाम के समय पश्चिम में दिखाई देता है, ठीक है। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आपको अगर मैं दिखाऊं तो ये जो है ना आपको यहाँ पे सारे आपको दिख रहे होंगे। इसमें एक चीज़ आप नोट करिएगा कि जो वीनस है ना, इसकी घूमने की दिशा देखो बिल्कुल विपरीत है। कैसी है? क्लॉकवाइज। बाकी सब कैसे घूम रहे हैं? एंटी क्लॉकवाइज। तो ये कैसे घूमता है? ये पूर्व से पश्चिम घूमता है। तो ऐसे दो ही आपके ग्रह हैं, एक तो वीनस और दूसरा यूरेनस, जो पृथ्वी के विपरीत घूमते हैं। जो कैसे घूमते हैं? पूर्व से पश्चिम घूमते हैं। बाकी सभी ग्रह आपके पश्चिम से पूर्व घूमते हैं। ओके, बाकी सभी ग्रह आपके पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा देश है जो आपका आसियान देशों में, जो आपका आसियान देशों में एक लैंड लॉक कंट्री है, ठीक है। लैंड लॉक यानी स्थलरुद्ध देश है।
तो स्थल रुद्ध देश कौन सा है आपका? ये आपका लाओस है। ओके, स्थल रुद्ध देश है। ये आपका क्या है? लाओस है। ये आपका कैसा है? स्थल रुद्ध देश है। अगर आप यहाँ पे देखो तो ये आपका आसियान देश आपको दिखाई दे रहे होंगे। आसियान देशों में आप ये ये जो है इधर आप देखो, ये आपका ऊपर तो ये यहाँ पे तो चाइना है, ठीक है, यहाँ पे तो चाइना है। यहाँ पे देखो तो ये आपका क्या है? स्थल रुद्ध देश है। ये क्या है आपका? स्थल रुद्ध देश है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भाई Indian Ocean Rim Association, Indian Ocean Rim Association का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ठीक है, इसमें अभी ना फ्रांस शामिल हुआ है, आईओआरसी में ना अभी फ्रांस शामिल हुआ है, ध्यान रखिएगा। तो Indian Association Rim Association Regional Corporation, इसका हेडक्वार्टर आपका मॉरिशस में पड़ता है, ठीक है। अब देखो इसमें आपका <clears throat> कौन कौन से देश आते हैं। इसमें टोटल सत्रह या अट्ठारह देश थे, अब उन्नीस हो गए हैं क्योंकि अब इसमें फ्रांस भी शामिल हो गया। फ्रांस का यहाँ पे ना रीयूनियन आइलैंड है, मॉरिशस यहाँ पे पड़ता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आपको हाईएस्ट एल्बिडो बतानी है। हाईएस्ट एल्बिडो कौन की होती है? एल्बिडो होता है कि भाई जो आपसे रोशनी टकरा कर वापस आती है। जैसे अभी मानसून आएगा ना तो बारिश पड़ने से आसमान एकदम साफ हो जाएगा और फिर वो जो बादल है वो सफ़ेद एकदम ऐसे चमकेंगे, आंख में चौंध लगती है। तो आपका बर्फ़ के कारण जो आंखों में चौंध लगती है उसे एल्बिडो बोलते हैं। देखो यहाँ पे अगर आप देखो, ये हमारे भारत के वीर जवान सियाचिन ग्लेशियर में ड्यूटी कर रहे हैं, तो इन्होंने देखो ये जो आंखों पे चश्मा पहन रखा वो इसी वजह से ही, ठीक है। और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा, ओके। अगला क्वेश्चन, भारत अपनी मैरीटाइम बाउंड्री किसके साथ शेयर करता है? साउथ ईस्ट में। तो साउथ ईस्ट में तो किसके साथ करता है आपका? इंडोनेशिया के साथ करता है। किसके साथ करता है? इंडोनेशिया के साथ साउथ ईस्ट में जोड़ता है, ठीक है। और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा और ध्यान रखिएगा अड्डा 24/7 पर आपका ना डिस्काउंट ऑफर चल रहा है। इस डिस्काउंट ऑफर का फ़ायदा उठा सकते हैं आप। इस डिस्काउंट ऑफर में आपको, ठीक है, इस डिस्काउंट ऑफर में आपको क्या मिलेगा? आपको, अरे पाकिस्तान के साथ नहीं होगा, ठीक है। इस डिस्काउंट ऑफर में आपको 77% डिस्काउंट मिलेंगे, ध्यान रखिएगा। 77 डिस्काउंट के साथ साथ Double Validity भी मिलेगी। जैसे अगर आप हमारा अभी ये बैच कल से परसों से शुरू होगा CAPF का, इसे ज्वाइन कर सकते हैं CAPF के बैच को। और इस CAPF के बैच को ज्वाइन करके ज्वाइन कर देंगे तो आपको कैपिटल you one nine one करने के बाद आपको एटीन थर्टी नाइन रुपीज़ पे करने पड़ेंगे, केवल आठ सौ उनतालीस रुपये। लेकिन अगर आप DEFENCE KA MAHAPACK लेंगे तो आज आपको क्या होगा कि आज आप एटीन थर्टी उतना ही एट हंड्रेड थर्टी नाइन तो पे करोगे ही DEFENCE MAHAPACK के लिए, प्लस आपको छः महीने का यानी एक साल की वैलिडिटी मिलेगी। और जितनी भी हमारी लाइव क्लासेस होंगी एफ कैट की, CDS की, वो आपके <clears throat> ओके वो आप उसको कर पाएंगे, टेस्ट सीरीज़ को आप ज्वाइन कर पाएंगे, वीडियो कोर्सेज को आप ज्वाइन कर पाएंगे और ई बुक्स को भी आपको मिलेंगी। तो सेशन को शेयर और लाइक जो करेगा, मैं मिलूंगा आपसे जल्दी, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय Bharat, God bless you all, bye bye.